हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है अच्छे से होंगे। आज मैं आप लोगों के लिए यखनी पुलाव की रेसिपी लेकर आई हूँ, जो कि बहुत ही जल्दी और आसानी से बनके तैयार हो जाती है और खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। तो चलिए बिना कोई देर किए हुए फटाफट देख लेते हैं इसको कैसे बनाते हैं। तो यहाँ पर मैंने एक कुकर में मटन ले लिया है और अब इसमें एक बड़े साइज़ की प्याज को रफली कट करके डाल देंगे और थोड़े से अदरक का टुकड़ा डाल देना है और खड़ी सौंफ डालेंगे और यहाँ पर खड़ी धनिया भी डालना है। दोनों को अच्छे से साफ़ करके फिर डाल देना है और यहाँ पे थोड़े से खड़े गरम मसाले डाल देंगे। आपके पास जो भी गरम मसाले हो आप सब डाल सकते हैं इसमें और नमक टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल देना है और एक पोटी लहसुन को धोकर इसमें डाल देंगे। लहसुन को ऐसे ही साबुत ही डालेंगे, इसका बहुत अच्छा इसमें फ्लेवर आएगा। और बस थोड़ा सा पानी इसमें डालकर इसको गैस में चढ़ा देंगे। और अब इसमें लिड लगाकर इसको करीब पाँच मिनट तक के लिए कुक कर लेंगे। बस हमारी जो है मटन है वो अच्छे से कुक हो जाए। तो ये चलिए यहाँ पे पाँच मिनट हो चुके हैं। अब अखनी भी हमारी अच्छे से गल चुकी है। अब इसको एक जगह इस तरह से छन्नी से ट्रांसफ़र कर लेंगे। और देखिए इसमें जितना भी उसका अरख था सब उसमें आ गया है। और यहाँ पर जो है मटन के पीस को अलग कर लेना है। ये मेथड जो है अखनी पुलाव का बहुत ही अच्छा होता है। आप इस तरह से ज़रूर ट्राई करिए। आपको पोटली वगैरह बांधने की कोई झंझट भी नहीं रहेगी। बस इसमें सारा मसाला डालने के बाद इसमें थोड़ा सा पानी और डाल दीजिए और लहसुन को खूब अच्छे से रगड़ दीजिए। ऐसे दबा दबा के इसका सारा पल्प निकाल लीजिए। बहुत ही अच्छा इसका अरख उतर कर आता है और टेस्ट बहुत अच्छा लगता है। मैं तो इसी तरह से बनाती हूँ और बहुत ही सिंपल पड़ता है। तो बस अब इस पानी को भी छान लेंगे और सबको इसी में ऐड कर देंगे। तो जो भी यहाँ पे अदरक और धनिया और सौंफ और सारे गरम मसालों का फ्लेवर, लहसुन वगैरह, प्याज वगैरह सब अच्छा से इसमें उतर कर आ जाता है। तो आप लोग एक बार इसको ज़रूर से इस तरह से बनाइएगा, ज़रूर ट्राई करिएगा। बहुत इजी मेथड है, इसलिए मैं आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। चलते हैं अब इसको आगे देखते हैं कैसे बनाते हैं। तो बस हमने एक दूसरा कुकर लिया है, एक चौड़े मुँह का ही बर्तन लीजिएगा और उसमें देसी घी डाल दिया है, क्योंकि वो घी में ही ज़्यादा अच्छा बनता है ये। और थोड़े से गरम मसाले डाल दिए ऊपर से और एक मीडियम साइज़ की प्याज को फाइन चॉप करके डाल देना है, थोड़ा ब्राउन हो जाए। प्याज का जो है वो ब्राउन हो जानी चाहिए। और यहाँ पे तीन से चार हरी मिर्चों को ही बीच से कट करके डाल दिया है। बहुत ही अच्छा बनता है और बहुत ही टेस्टी यखनी पुलाव बनता है। और थोड़ा सा अदरक लहसुन वन टीस्पून के करीब उसका अदरक लहसुन का पेस्ट डाला है।
और आप लोग भी इसी तरह से बनाइएगा, बहुत ही अच्छा और बहुत ही इजी तरीका है इसको बनाने का। और अब यहाँ पर मटन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे, इससे पुलाव का और अच्छा टेस्ट आ जाता है। और जो पानी हम लोगों ने निकाल के रखा था उसको अब इस यहीं पे डाल देना है। और नमक थोड़ा सा अपने हिसाब से डालेंगे, पानी को टेस्ट कर लीजिएगा क्योंकि पानी में पहले भी नमक था। और चावल को यहाँ पर मैंने पहले से ही भिगो के रख दिया था, इसको कम से कम एक घंटे के लिए मैंने भिगो दिया था। ये बासमती चावल है। और जब यहाँ पे पानी बॉयल होने लगे तो बस इसमें यहाँ पे चावल को ट्रांसफ़र कर देंगे। ये बहुत ही इजी मेथड होता है और बहुत ज़्यादा ही टेस्टी बन के तैयार होती है। मेरी तो एकदम फेवरेट है, तो मैं तो इसको बना लेती हूँ क्योंकि झटपट बन के तैयार हो जाती है। बस चावल से थोड़ा सा ऊपर ही हम लोग पानी रखेंगे इसमें। देखिए अब यहाँ पे बिल्कुल बन के ये तैयार है, चावल एकदम खिले खिले अच्छे बने हैं। और अब यहाँ पर थोड़ा सा फूड कलर डाल देंगे। ये पूरी तरह से ऑप्शनल है, अगर आपको नहीं डालना तो आप मत डालिएगा। और ऊपर से थोड़ा सा पिसा गरम मसाला डाल देंगे, इससे कि और भी ज़्यादा टेस्टी लगता है। और इसको दो मिनट के लिए धीमी आंच पर दम के लिए रख देंगे। तो लीजिए यहाँ पे दो मिनट हो चुके हैं और हमारी यखनी पुलाव बिल्कुल बन के तैयार है। और चावल भी देखिए एकदम एक एक खिले खिले बने हैं। तो चलिए अब इसको सर्व कर लेते हैं। तो देखा फ्रेंड्स कितनी जल्दी और फटाफट बन के तैयार हो गया और खाने में बहुत ही ज़्यादा लाजवाब लगती है और खुशबू बहुत ज़्यादा आ रही है और बहुत ही टेस्टी ये बन के तैयार हुई है। तो आप लोग भी इसको ज़रूर से बनाइए, खाइए और एंजॉय करिए और लोगों को जो गेस्ट आए उनको भी खिलाइए। और फ्रेंड्स आप लोगों को आज की मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और कमेंट करना ना भूलिएगा। और जो व्यूवर्स नए हो प्लीज़ मेरे चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर दिया करिए। तो जल्दी मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।